अस्सलाम लेकुम दोस्तों मैं अंजुमारा एमाई फात्मा ट्रिक्टोरियल में आप सभी का वेलकूम तो देखिए आज मैं आपके लिए यह बहुत बड़ा थालिपूस लेकर आई हूँ एमी बनाने में आसान है लेकिन कुछ अलग परीगे का है उसे पहले आप मेरे चैनल को लाइक कर दे शेर कर दे और सब्सक्राइब कर दे और साथ साथ वे लाइकन को भी प्रेज करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटोफिक्रिशन आपको मिलता रहेगा और दोस्तो इस वीडियो को आएं तक देखना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते रहे अगर नए है तो तो देखिए दोस्तो मैं आपको समझा रहे हैं कि यह किस चीज से बनाया गया है क्दकी आपको समझाण जंसे क्रेखिए दोस्तो मैं बनाया है और दोस्तों आप जितना छोटा यह बाज बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं देखिए यह सबसे बीच वाला है और एक टो टीन चार पाम छेट शाट यह चोटा साब बनाएगा तो साथ टीक्या में बनेगा उसके बाद उसे बड़ा बनाएगा तो यह उन्नेस टीक्या में बनेगा कि इसका घुमाव और इसका देखिए दो तीन चार पांच शेये साथ आठ नौ तर से गारा बारा तेरह सुक्ता पंदर सोला सफ्तरह अट्रह अप्ठरह अन्नाइस तो दोस्तों इसके बाद इस टिक्या बनाए गया है और इसको जोड़ा गया है इस थाली कुष्ण बनाने में असाम है तो देखे दोस्तों यह इसी सांचे से बनाए गया है यह सांचा देख लेजिए ध्यान से मार्केट में हो जबा अले रहे ला है में जाता है आप जहां वसे भी खरीदना चाहें खरीच सकते हूं इस बहुत ही अच्छा लगेगा यह इसाचा भार इसकट आप बनाना चाहते हैं इसके उपर तो फोल्टा बनाई के इसके ऊपर बनाना चाहिए तो बार году में आधना चाहिए तो ऐसा बनाई है यह तरह से बनाया बना दतार है को देखिआ है कि मैरे पास यह थालिपोस दोनों इंखी है और वहां में दोनों फिर दमाया है तो देखिए दोस्तों यह पूरा मेरा 38 38 टिक्या बनाए गया है इसमें इसको ज्वाइट किया गया है इस इसमें भी 38 30 किरी है इसमें भी 30 किरी देखिए दोनों एक ही बुरावर है तो दोस्तों आप मेरे चैनल को लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें हलसा सब्सक्राइब को भी प्रेस करें और मेरे वीडियो को आइंड तक देखिए दोस्तों और मेहलानी करके सब्सक्राइब जरूर करें देखिए और अगले वीडियो में आपकी फर्माईश भी तो मैं इसको बनाना बताऊंगी और जॉइंट करना भी बता दूंगी आपको यह इसी तरह बनेगा अग्याव् की और डापकराद नाया बनाना चाहता प्रॉण करने थ्र होओव, मेरे सब्समें, बन्यूट्थव बादा टक्य मेहीं यह बनाब़ेशय सब्सक्राइब झाजब दोस्तों सब्सक्राइब यह बना सकते हैं झाल झाल झाल